नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
माननीय राज्यपाल श्री सी०पी० राधाकृष्णन ने आज होटल रेडिसन ब्लू रांची में आयोजित द्वितीय झारखंड माइनिंग समिट को संबोधित करते हुए कहा कि झारखंड खनिज की दृष्टिकोण से अहम स्थान रखता है और देश के औद्योगिक विकास के क्षेत्र में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है, लेकिन यहाँ के लोगों के जीवन स्तर में अपेक्षित प्रगति नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि देश के विकास के लिए औद्योगिक विकास का होना नितांत आवश्यक है, लेकिन हमें ये देखना होगा कि इसका पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव न पड़े। खनन किए जाने के पश्चात सुनियोजित तरीके से माइंस के रखरखाव एवं पर्यावरण के अनुकूल बनाने के लिए कार्य योजना तैयार कर उस पर कार्रवाई की जानी होगी। अब तो ऐसी तकनीक विकसित हो चुकी है कि दुनिया के कई देश मरुस्थल को उर्वरक बनाए हुए हैं, उसमें खेती कर रहे हैं, तो हम बंद पड़े अनुपयोगी खदानों का यथोचित उपयोग क्यों नहीं कर सकते हैं। माननीय राज्यपाल महोदय ने कहा कि माइनिंग का स्वरूप अब लगातार बदल रहा है। पारंपरिक तरीके से की जाने वाली माइनिंग के स्थान पर अब अग्रणी तकनीक से माइनिंग करना प्रारंभ हो गया है। इस अग्रणी तकनीक में ऑटोमेशन, रोबोट, डाटा एनालिटिक्स इत्यादि का उपयोग होने से माइनिंग की क्षमता, वहां कार्य करने वाले व्यक्तियों की सुरक्षा एवं पर्यावरण की रक्षा पहले की अपेक्षा बेहतर तरीके से करना शुरू कर दिया गया है। इसके साथ-साथ माइनिंग के अपशिष्ट पदार्थों के प्रबंधन पर जोर दिया जा रहा है। वस्तुतः राष्ट्र के विकास के लिए औद्योगिक विकास आवश्यक है और औद्योगिक विकास के लिए खनन भी आवश्यक है। हम खनन वहीं कर सकते हैं जहां पर खनिज पदार्थ उपलब्ध है। यदि वहां पर खनन किया जाना है तो हमें संवेदनशील होकर नवीनतम उन्नत तकनीकी का प्रयोग करते हुए उत्खनन करना पड़ेगा और पर्यावरण का भी ध्यान रखना पड़ेगा। हम जानते हैं कि भारत में वर्ष 2070 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा गया है। माननीय राज्यपाल महोदय ने कहा कि माइनिंग में काम करने वाले व्यक्तियों की सुरक्षा एवं उनके स्वास्थ्य की रक्षा पर विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। माइनिंग क्षेत्र के सामाजिक एवं आर्थिक पहलुओं पर भी ध्यान देना जरूरी है, तभी हम सतत विकास के लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए इस समिट में गंभीरतापूर्वक विचार करने की आवश्यकता है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।